दोस्तों अगर आप 2024 में बिहार बोर्ड से इंटर का एग्ज़ाम पास किए हैं और मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना यानी कि इंटर पास पच्चीस हज़ार स्कॉलरशिप के लिए ऑनलाइन अप्लाई किए थे तो अब आपको इंतजार होगा कि आपका यूजर आईडी और पासवर्ड कब मिलेगा। तो दोस्तों आज के हम इस वीडियो में उसी के रिगार्डिंग बात करेंगे कि आप लोगों का यूजर आईडी और पासवर्ड कब मिलेगा, किस प्रकार से आपको यूजर आईडी और पासवर्ड मिलेगा, किस प्रकार से आपको अपना status चेक करना है, सारा जानकारी आज के हम इस वीडियो में बताएंगे। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसे Like Share जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जो भी इस प्रकार की अपडेट होगी वो सबसे पहले आप तक पहुंचती रहेगी। साथ ही हमारे व्हाट्सएप चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा। हमारे व्हाट्सएप चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, जहां से आप डायरेक्ट हमारे व्हाट्सएप चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आपके स्कॉलरशिप में किसी भी प्रकार का कोई समस्या है तो आप डायरेक्ट हमें Instagram पर मैसेज कीजिएगा, वहां पर हम आपको सारा जानकारी बता देंगे कि किस प्रकार से आपको स्कॉलरशिप के किसी भी प्रॉब्लम को सोल्व करना है। तो फिलहाल हम आपको बताने वाले हैं कि किस प्रकार से आपको यूजर आईडी और पासवर्ड मिलेगा। तो चलिए बिना देरी के आज के हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों Inter Pass Scholarship 2024 User ID और पासवर्ड से जुड़ी सारी जानकारी प्राप्त करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल या लैपटॉप में गूगल ओपन करना है, सर्च बार में सर्च करना है Online Helps dot in. जैसे ही Online Helps dot in लिख करके सर्च करेंगे आपके सामने इस प्रकार से Online Helps dot in के वेबसाइट का लिंक मिलेगा। तो आपको इसी वाले लिंक पर क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार से Online Helps dot in का वेबसाइट ओपन होगा। इस वेबसाइट का डायरेक्ट लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, वहां से आप डायरेक्ट इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। इस वेबसाइट पर आने के बाद यहाँ पर आपको नीचे को स्क्रॉल करके नीचे आना है। यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे अलग अलग कैटेगरी के लिए अलग अलग बॉक्स बना हुआ है। तो यहाँ पर आपको नीचे आ जाना है। नीचे में एक स्कॉलरशिप का कैटेगरी मिलेगा, तो आप इसी स्कॉलरशिप वाले कैटेगरी में देखेंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा Inter Pass Scholarship 2024 User ID और पासवर्ड का। इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार से एक न्यू पेज ओपन होगा। इस पेज का भी डायरेक्ट लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही दे दिए हैं, वहां से आप डायरेक्ट इस पेज पर भी आ सकते हैं। इस पेज पर आने के बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे Inter Pass Scholarship 2024 का जो यूजर आईडी और पासवर्ड आप लोगों को मिलेगा उससे जुड़ी सारी जानकारी हम यहाँ पर बता दिए हैं। तो यहाँ पर आकर के पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आ जाना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे में इम्पोर्टेंट लिंक का सेक्शन मिलेगा, जहाँ पर आप देखेंगे तो पहला जो ऑप्शन मिल रहा है आपको get user ID and password का, उसके सामने क्लिक here का ऑप्शन मिल रहा है। तो आपको इसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा, जहां से आप अपना यूजर आईडी और पासवर्ड प्राप्त कर सकते हैं।
तो User ID और पासवर्ड प्राप्त करने के लिए यहाँ पर आपको नीचे आना है, नीचे में रजिस्ट्रेशन नंबर इंटर करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर इंटर करना है। उसके बाद सेंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही रजिस्ट्रेशन नंबर मोबाइल नंबर डाल करके सेंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर साथ ही आपके ईमेल आईडी पर भी एक मैसेज प्राप्त होगा, जिसमें आपको User ID और पासवर्ड दिया जाएगा विभाग के द्वारा, जिसके माध्यम से आप लॉगिन करके फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अभी यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर मोबाइल नंबर डाल करके सेंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से एक एरर देखने के लिए मिलेगा, your application is not verify. तो यहाँ पर आपका एप्लीकेशन वेरीफाई नहीं हुआ है। तो इसके लिए आपको सबसे पहले चेक करना होगा कि आपका एप्लीकेशन status क्या है। तो एप्लीकेशन status चेक करने के लिए आपको फिर से उसी वेबसाइट पर जाना होगा। अब दोस्तों इसी वेबसाइट पर आप आएंगे तो इम्पोर्टेंट लिंक वाले सेक्शन में ही आपको दूसरे नंबर पर एक ऑप्शन मिलेगा चेक एप्लीकेशन status का, उसके सामने क्लिक here का ऑप्शन मिलेगा। तो अब आपको इस क्लिक here वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा, जहां पर आपको अपना एप्लीकेशन status चेक करने के लिए रजिस्ट्रेशन नंबर इंटर करना है। उसके बाद सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डाल करके सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, इस प्रकार से आपका एप्लीकेशन status शो हो जाएगा। जैसा कि यहाँ पर आप देखेंगे तो पहले सीरियल नंबर दिया गया रहता है, उसके बाद यहाँ पर रजिस्ट्रेशन फॉर्म डाउनलोड करने का लिंक दिया गया रहता है, यहाँ पर आपके स्कूल कॉलेज का नाम दिया गया रहता है, यहाँ पर स्टूडेंट का नाम दिया गया रहता है। उसके बाद यहाँ पर आपके आधार नंबर का लास्ट फोर डिजिट दिया गया रहता है, यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर का लास्ट फोर डिजिट दिया गया रहता है। उसके बाद यहाँ पर अकाउंट वेरिफिकेशन status दिया गया रहता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अकाउंट वेरीफाई हो चुका है। अगर यहाँ पर आपका अकाउंट वेरीफाई नहीं हुआ है तो यहाँ पर आपको दो तीन दिन इंतजार करना है। उसके बाद यहाँ पर आपका अकाउंट वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे तो बेनिफिशियरी status दिखाएगा। इसी में आपको देखना है कि आपका कौन कौन डिटेल्स वेरीफाई हुआ है। जैसा कि यहाँ पर आप देखेंगे तो सिर्फ अभी आधार डीओबी वेरीफाई बता रहा है, बाकी सभी डिटेल्स जो है यहाँ पर पेंडिंग में पड़ा हुआ है। तो जब आपका ये सारा डिटेल्स वेरीफाई हो जाएगा तभी विभाग के द्वारा आपको एक User ID और पासवर्ड दिया जाएगा। जब तक आपका ये डिटेल्स वेरीफाई नहीं होगा तब तक आपको User ID और पासवर्ड नहीं दिया जाएगा। जब तक आपको User ID और पासवर्ड नहीं मिलेगा तब तक आप अपने फॉर्म को फाइनल सबमिट नहीं कर पाएंगे। तो अभी यहाँ पर आपको इंतजार करना है। जैसे ही ये सारा डिटेल्स वेरीफाई हो जाएगा आपके मोबाइल नंबर और आपके ईमेल आईडी पर एक User ID और पासवर्ड विभाग के द्वारा एसएमएस के माध्यम से भेजा जाएगा, जिसके माध्यम से आपको लॉगिन करके अपने फॉर्म को फाइनल सबमिट करना होगा। और जब आप अपने फॉर्म को फाइनल सबमिट कर देंगे तो यहाँ पर जो नो दिखा रहा है वो यस दिखाने लगेगा और यहाँ पर जो ब्लैंक शो कर रहा है यहाँ पर इन प्रोसेस शो करने लगेगा। तो ये सारा डिटेल्स बहुत ही जल्द वेरीफाई हो जाता है। यहाँ पर आपको एक सप्ताह का और इंतजार करना है। एक सप्ताह के अंदर ही ये सारा डिटेल्स आपका वेरीफाई हो जाएगा, जिसके बाद आपको User ID और पासवर्ड मिल जाएगा।
और जैसे User ID और पासवर्ड मिलना शुरू होगा हम आपको वीडियो बना करके जानकारी दे देंगे कि किस प्रकार से आपको User ID और पासवर्ड प्राप्त करना है और किस प्रकार से आपको अपने फॉर्म को फाइनल सबमिट करना है। तो पहले आप लोग इस वेबसाइट पर आ करके अपना एप्लीकेशन status चेक कीजिएगा। उसके बाद अगर आपका सारा डिटेल्स वेरीफाई हो गया होगा तो यहाँ पर जो क्लिक here का ऑप्शन मिल रहा है get user ID and password के सामने इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके अपना User ID और पासवर्ड प्राप्त कर लीजिएगा। तो इस वेबसाइट पर आ करके आप निरंतर अपने एप्लीकेशन का status चेक करते रहिएगा, जिससे आपको जानकारी मिलता रहेगा कि आपका एप्लीकेशन status कहाँ पे शो कर रहा है। तो दोस्तों आज के हम इस वीडियो में Inter Pass Scholarship 2024 का User ID और पासवर्ड जो मिलेगा उसके बारे में संपूर्ण जानकारी बता दिए हैं। तो यहाँ पर आकर के आप पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों फिलहाल आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। जय हिंद।